कड़नी की मुख्य जंक्सन इस्टेशन पर विकलांग यात्री एम वरिष्ट यात्रियों के लिए विगत चार महापुर्व एकसी लेटर की सुविदा दी गई थी जिसका शुबारम मद्वदेश के मुख्या शिरासी चोहानवारा वर्चुल मीटिंग के माध्यम से किया गय हाली में रेल यात्री सुविदा समिती की टीम ने यात्रियों की सुविदाओं का जाजा दिया और पश्ची मध्य रेलवे के 12 रेलवे स्टेशनों का ब्रहमन कर यात्रियों की सुविदाओं का निरिक्षन किया इसी तारतम में विगत दो दिन पुर कटनी स्टेशन में र एक्सिलेटर कटनी के मुख्य जंग्चन के दो नंबर प्लेटफोर्म में लगा हुआ है तवी से इस एक्सिलेटर की सुविधा वरिष्ट नागदिक एहम विकलांगों के लिए बंशित नजर आ रही है बाश्पसरकार यात्रियों की सुविधाओं के लिए अनिकों प्यास क रही है मगर यह जमीनी इस तर पर कितने कारगार साबित हो रहे हैं और यात्री इसका कितना लाव उठा रहे हैं कटनी पर मध्यरेल का बहुत बड़ा हब है हम अगर जैसे सुविधाओं कंटिकों मिलना चाहिए थी उन सुविधाओं से आज भी कटनी कही न कहीं वंचित दे रहा है कहने को तो यहां तीन मुख रेलवे स्टेशन है जो की चारों दिशाओं को जोड़ कर रखे वे हैं जिससे यहां चारों दिशाओं की यात्रियों का आवागमन होता रहता है नगर यहां इसके ट्रेलवे स्टेशनों में जो सुविधा यात्रियों को मिलना चाहिए वो कहीं न कहीं वंचित नजर आ रही है गृटि मोहाजाए तो यह एक्सिलेटर है तो यह बंद पढ़ा है क्या सब्सक्राइब का को यह वाले बिजगन यह कहा जाना आपको फिर कॉंसले कटनी से प्रमिन कुमार पाराशर किये रिपोर्ट